और अंकल जी क्या हाल है?
मैं ना बहुत देर से देख रहा था।
कह रहा हूँ गाइस, तो hey guys, welcome back to our channel. मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नवी वीडियो में। तो आज का सीन कुछ ऐसा है, आज है संडे और मैं निकल गया हूँ एक रैंडम सी राइड पे, ये बोल के कि मैं सिर्फ आधे घंटे में आ रहा हूँ। क्या हाल है भैया, कैसे हो? बढ़िया। चलें फिर दिल्ली?
हाँ चलो, दिल्ली तो एक ही बार गया था मैं, वो तो मैं किसी काम से गया था दिल्ली तो।
अच्छा समझ रहा हूँ मैं,
अरे अब दिल्ली से अच्छा तो अपना ही सही है, ठीक है, चंडीगढ़ ही ठीक है।
ये भी ठीक है भैया, चंडीगढ़ वैसे ज़्यादा बढ़िया भैया। चलो ठीक है, ओके। और अंकल जी क्या हाल है? हैं? बस अंकल जी ज़्यादा घर से बाहर निकलता नहीं। तो गाइज़ ये मेरे घर के बिल्कुल पास वाला पेट्रोल पंप है, यहाँ पे मुझे हर एक बंदा जानता है। अंकल जी हवा तो इसमें भी सही है। चलो ठीक है, ओके जी। तो गाइज़ जैसे कि आपको पता ही है कि यार बहुत तगड़ी ज़्यादा ही कंट्रोवर्सी चल रही है ऑनलाइन, है ना, एंड काफ़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कंट्रोवर्सी है गाइज, रजत दलाल और राजवीर की। भाई मजाक नहीं भाई, I am supporting Rajat Dalal भाई दबा के। तो गाइज मैं फाइनली ट्रैफिक को बीट करते हुए शायद पहुंच गया हूँ सही जगह। रोड मेरा कुछ डिसाइडेड नहीं है भाई मैंने कहाँ जाना है। अभी नाडा साहिब भी आगे आएगा और हिमाचल भी आगे आएगा। संडे राइड एक छोटी सी राइड होनी चाहिए गाइज, ज़रूरी है यार। तो गाइज सीन कुछ ऐसा है कि मैं पहले सोच रहा था कि हिमाचल चल लेते हैं, बट मुझे समझ नहीं आ रहा, तो अभी मैं मोरनी की साइड जा रहा हूँ। मोरनी भी एक छोटा मोटा hills station ही है। चलो भाई टाइम ये देखो, ये देखो, ऐसे लोग आते हैं ना सड़कों पे, फिर आते हैं गुस्सा। पंचकुला पुलिस गाइज, धीरे ही कर लेता हूँ मैं, नहीं तो कहीं गेम हो जाए हमारी। पहले मैं सोच रहा था वैसे बुर्ज कोटियाँ चल जाए, गाइस कुछ डिसाइड नहीं हो रहा, बस जगह से जगह चेंज हो जा रही है एंड मुझे लग रहा है हम यही करते रहेंगे। अब हम जा रहे हैं बुर्ज कोटिया, हिमाचल ही लगा लूँगा यार। एक तो इतनी कन्फ्यूजन है ना भाई, कोई भी परेशानी हो, कोई भी दिक्कत हो भाई, बाइक उठाओ और निकल जाओ। कहाँ? पहाड़ों में। क्या है ये देख सकते हैं आप, भाई जा रहा ओ भाई ओ बहन के लंड दल्ले तेरी माँ की चूत लौड़े, फोन चला रहा है, क्या कर रहा है भाई? भाई जो मर्जी हो भाई, रोड है भाई प्यारी भाई, ये होती है रोड भाई, ऐसी रोडें होनी चाहिए सारी भाई, मजेदार एकदम। ओए होए मैं कह रहा हूँ गाइज आप चेक करें एक बार, कहाँ ही पहुंच गए हम गाइज। हो गया अपना पार, पता नहीं कहाँ हूँ मैं, मुझे नहीं पता भाई, मजाक नहीं। मैं दस मिनट बोल के निकला था घर से, मैं कम से कम आ गया हूँ तीस चालीस किलोमीटर दूर।
अरे यार सिंगल लेन रोड आ गई, इतनी बढ़िया रोड आई थी पीछे, मैं तो सोच रहा था मस्ती से तेज जाऊंगा। और अब मुझे वो नहीं लग रहा भाई, वो तो बेटे मैंने बचा लिया माँ कसम, अभी उड़ जाता ये बच्चा। ओके अब यहाँ से हो गया रास्ता डिवाइड, अब देखते हैं कहाँ जा रहा है। अच्छा तिक्रताल। तो गाइज ये तो कुछ ऐसा हो गया कि मैं आया था भाई थोड़ा सा बुर्जकोटिया की साइड और मैं तो मोरनी पहुंचने वाला हूँ। एक बात है गाइज, मोरनी का जो इन्होंने रास्ता कर दिया ना वो काफ़ी ज़्यादा सेक्सी कर दिया है। मैं अपने घर से ये बोल के निकला हूँ कि दस मिनट की राइड पे जा रहा हूँ और घर से सौ किलोमीटर दूर हूँ। इससे ज़्यादा खतरनाक क्या हो सकता है। और गाड़ी की चाबी गाइज मेरे पास है, अगर घर वालों का फ़ोन गलती से आ गया कि भाई गाड़ी की चाबी कहाँ है तू, मुझे नहीं पता मैं क्या बोलूँगा कि मैं कहाँ हूँ और कितनी देर में आ रहा हूँ। तो यहाँ पे ना गाइज एक स्पॉट है, जब मैं स्कूल टाइम में हम आया करते थे यहाँ पे, तो गाइज यही है वो स्पॉट जहाँ पे हम आया करते थे, कुंभ वाला। और सब बढ़िया?
बढ़िया भैया, मैं ना बहुत देर से देख रहा था आपको आते हुए, मैं कहा भैया vlog कर रहे होंगे।
हाँ जी हाँ जी।
क्या बाइक बाइक?
नहीं मैं तो बस ऐसे ही आज संडे था, घर बोल के निकला, दस मिनट के लिए जा रहा हूँ, अब चलते चलते यहाँ पहुँच गए।
अरे बढ़िया है, संडे राइड पे यही होता है बनाने की वीडियो शूट के लिए।
हाँ जी हाँ जी,
एक्चुअली हम भी देखते रहते हैं ना व्लॉगिंग का रोज।
कोई नहीं, आप कर लो, सब्सक्राइब कर लो।
अंकु मेरा फोन दियो।
कोई भाई
यहाँ पे नेटवर्क इशू भी है और थोड़े से।
ये है भाई मेरा चैनल ना।
ओके Sumit Verma ये आ गया।
हाँ जी हाँ जी सर, यही मेरी है वीडियो।
अच्छा ये आपकी है।
हाँ जी हाँ जी। तो मेरी मंडे और थर्सडे को वीडियो आती है शाम को, तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि बिल्कुल देखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। Okay ji, okay thank you, enjoy करें फैमिली के साथ। ओके जी। तो गाइस सब्सक्राइबर बन चुके हैं और ज़्यादा। मैं इसके ऊपर चढ़ना चाहता हूँ क्योंकि चढ़ नहीं पाएंगे, तो आप एक बार देख सकते हैं।
एंड एक बार मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ सीन कुछ ऐसा। यहाँ पे एक पूरी फैमिली बैठी है जो कि बढ़िया तरीके से मस्ती कर रही है। तो आप देख सकते हैं एक बार हम काफ़ी ज़्यादा हाइट पे भी हैं। सीन सारा यहाँ से ये है कि आप देख सकते हैं दूर दूर तक कितना ज़्यादा अच्छा है। एंड यहीं पे गाइज आगे जाके टिक्कर ताल भी है, बट मैं अभी जा नहीं सकता क्योंकि जैसा कि आपके सामने है थ्री फिफ्टी वन ऑलरेडी हो गया है। अगर मैं अब निकलूँगा तो मेरे को आने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। करो करो, फ़ोन को उल्टा घुमा लो।
फ़ोन को?
हाँ ऐसे। जब गाइज मुझे ऐसे सब्सक्राइबर्स मिल जाते हैं ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कसम से। जब लोग पूछते हैं कि आप क्या करते हो, उन्हें मैं बताता हूँ कि हाँ मैं moto vlog करता हूँ और वो चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब सीन कुछ ऐसा है कि हम चलते हैं, ठीक है बाजी, ओके जी। गाइज अब ये राइड होगी ना काफ़ी ज़्यादा प्यारी, मिले प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स और संडे राइड हमारी हो गई है फाइनली सक्सेसफुल। तो बाहर निकलते रहो, मज़े करते रहो।
इसकी वीडियो को करते हैं हम यहीं पे एंड। तो मैं घर से दस मिनट की राइड बोल के निकल गया था मोरनी, जो कि मेरे घर से पड़ता है पूरे सौ किलोमीटर दूर। तो अब मैं जल्दी से जल्दी निकल रहा हूँ घर, क्योंकि घर वालों को फ़ोन आ गया, जैसे कि गाड़ी की चाबी मेरे पास थी तो मैंने भी घर वालों को ये नहीं बताया कि मैं कहाँ हूँ। मैंने बोला मैं सिर्फ पंद्रह मिनट में घर आ रहा हूँ। तो अब जल्दी से हम निकलते हैं घर की तरफ।
तो गाइज़ अभी मैंने अपनी Thunderbird Twin Spark two thousand ten model max out करी है। तो अगर आपने वो चेक करना है तो आप मेरे Instagram पे मुझे ज़रूर follow करें एंड Instagram का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video. I really hope आप सभी को ये वीडियो देख के बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा और ऐसा कंटेंट देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।